Hello friends, welcome again in our channel Veenu diaries. Pati patni ka rishta बहुत ही प्यारा होता है और दोनों ही एक दूसरे को अपनी जान से ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन दोनों ही एक दूसरे से कुछ छुपाते हैं, कुछ झूठ बोलते हैं। हालांकि वो झूठ कोई ऐसा झूठ नहीं होता, बस अपने परिवार के लिए या आप एक दूसरे में प्यार बना रहे इसी के लिए ही वो झूठ बोलते हैं। तो आज हम यहाँ पर बात करेंगे कि पति क्या-क्या झूठ बोलता है। मैं आज यहाँ पर आपको पांच ऐसा झूठ बताऊंगी जो हर पति, चाहे आप देख लीजिएगा, जो हर पति अपनी पत्नी से बोलते हैं। आज हम वही पांच झूठ के बारे में बात करेंगे। अब आता है पतियों का फर्स्ट नंबर का झूठ, जो सारे पति अपनी पत्नी से बोलते हैं कि हमने अपने पास कोई भी पॉकेट मनी नहीं रखी है। चाहे वे आपको अपनी सारी सैलरी दे दें, लेकिन फिर भी ज़्यादातर पति अपने पास अपनी पॉकेट में कुछ छुपाकर पैसे रखते हैं, ताकि जब भी कभी उनको ऐसी ज़रूरत पड़े कि, अ, उनके पास पैसे नहीं होते, वे उससे अपना खर्च चला सकते हैं या अपने दोस्त के साथ पार्टी कर सकते हैं। तो सभी पति अपनी पत्नियों से ये झूठ बोलते हैं कि उनके पास एक भी पैसा नहीं है, लेकिन वो अपने पास पॉकेट मनी कुछ पैसे छुपाकर आपसे ज़रूर रखते हैं। और अब आता है सेकंड नंबर का झूठ, जो सारे पति अपनी पत्नी से बोलते हैं। जैसे कोई लड़की सामने से निकलती है या साइड से कोई लड़की जा रही होती है और सुंदर होती है और उनकी उन पे नज़र पड़ जाती है और वो उसको देखते ही रहते हैं। और पत्नी से क्या झूठ बोलते हैं, अरे मैंने, मेरी तो ऐसे ही नज़र पड़ गई, जिसकी बीवी इतनी सुंदर हो वो दूसरे की को कैसे देख सकता है। वो आपसे हमेशा ऐसा ही झूठ बोलते हैं, लेकिन वो धीरे-धीरे दूसरे की बीवी को या कोई जो सुंदर लड़की होगी उसको ताकते रहते हैं, लेकिन आपसे हमेशा झूठ बोलते हैं कि आपके होते हुए मैं किसी दूसरे को क्यों ताकूंगा, आप मेरी तो खुद की बीवी इतनी सुंदर है, इतनी प्यारी है। वो आपसे ये सेकंड नंबर का झूठ बोलते हैं जो सारे ही पति अपनी पत्नी से बोलते हैं। और अब आता है थर्ड नंबर का झूठ, जो अधिकतर पति अपनी पत्नियों से बोलते हैं। जैसे, जैसे कि प-, पति के दोस्त होते हैं और पत्नी को वो दोस्त पसंद नहीं होते, क्योंकि जब भी वो अपने पति को उन दोस्तों के साथ देखती है तो अपने आप को अनकंफर्टेबल फील करती है, या अपने बच्चों के साथ या अपने आप को अनकंफर्टेबल फील करते हैं, क्योंकि पति उनके साथ ही बात में लगे रहते हैं और पत्नी अकेलापन फील करती है, इसलिए वो पति के दोस्तों को पसंद नहीं करती है। तो पति अपने दोस्तों के साथ मिलने के लिए बहाना लगाने के लिए वो पत्नियों से क्या झूठ बोलते हैं कि मुझे आज ऑफिस में लेट हो जाएगी या मैं आज ऑफिस में कुछ थोड़ा ज़्यादा काम है, मैं लेट घर आऊँगा। वो पत्नियों से ऐसा झूठ बोलते हैं। ज़्यादातर पति अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ पार्टी करते हैं या गप्पे लड़ाते हैं और अपनी बीवी को आए दिन ये झूठ बोलते रहते हैं। तो आपको ये झूठ, पति का ये झूठ सुनकर आपको ये कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अब आता है फोर्थ नंबर का झूठ, जो पति अपनी पत्नियों से बोलते हैं, वो होता है उनकी हेल्थ को लेकर। उन्हें कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी बीमारी होती है, फीवर होता है, वीकनेस होती है, लेकिन वो अपनी पत्नी के साथ वो शेयर नहीं करते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि पत्नी को टेंशन दी जाए या किसी वजह से वो टेंशन में आए कि मुझे ये दिक्कत है, तो वो अपनी प्रॉब्लम को छिपा लेते हैं और आपसे झूठ ही बोलते हैं कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ या मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ज़्यादातर पति ये झूठ भी बोलते ही हैं। तो ये झूठ भी कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब आते हैं लास्ट यानी कि फिफ्थ नंबर के झूठ पर, जो आए दिन पति अपनी पत्नियों से बोलते ही रहते हैं, और वो होता है उनकी झूठी तारीफ़ करना। जब भी पति को लेट हो जाती है ऑफिस से आने में या फिर पति से ज़्यादा खर्च हो जाता है, तो वो अपनी पत्नी को खुश करना भी जानते हैं। और वह खुश कैसे करते हैं कि उनकी झूठी तारीफ़ करके, आप बहुत सुंदर हो, आज आप बहुत प्यारी लग रही हो, आज आपने जो साड़ी पहनी हो बहुत अच्छी लग रही है, आज आपने जो ड्रेस पहनी हो अब तुम पे बहुत सूट कर रही है। वो आए दिन इस तरह का झूठ बोलते रहते हैं और बस आपसे बचने का एक बहाना होता है, क्योंकि उनसे कुछ ऐसा हो जाता है जिससे कि आप गुस्सा ना करें। और उनको ये अच्छे से पता है कि एक लेडी को अपनी सुंदरता के बारे में या अपनी कोई उसकी तारीफ़ करे ये सुनना बहुत अच्छा लगता है, तो वो आपकी झूठी ही प्रशंसा करते रहते हैं कि आज आप बहुत सुंदर लग रही हो। पति के झूठ सुनकर कैसा लगा आप मुझे भी ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी video pasand आती है, मेरी वीडियो अच्छी लगती है, तो प्लीज़ इनको like share भी ज़रूर करिएगा। बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।